ये जो देख रहे हैं गोभी का खेती लगा हुआ है। गोभी के खेती में जो गोभी के जो मेड़ देख रहे हैं बना हुआ, ये गोभी पर जो मिट्टी चढ़ाते हैं वो किस प्रकार से चढ़ाया जाता है वो सब कुछ इस वीडियो में बताया है। छोटे छोटे स्टेप टू स्टेप आपको बताएंगे कि किस प्रकार से मिट्टी चढ़ाना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जिस समय आप पौध रोपाई किए होते हैं, जो गोभी का जो पौधा होता है उसको आप लगाए होते हैं, उस समय अगर आप मिट्टी में डीएपी नहीं दिए होते हैं या थोड़ा कम दिए होते हैं तो जिस समय आप मिट्टी चढ़ाने जा रहे होते हैं उस समय आप दे सकते हैं। जितना कम दिए होते हैं उतना जो डीएपी की मात्रा है वो छींट सकते हैं पूरे खेत में। और छींटने के बाद फावड़ा से इसका जो खेती जो आप करते हैं तो इस प्रकार से मिट्टी चढ़ा सकते हैं। देख रहे हैं कि किस प्रकार से मिट्टी फावड़ा से चढ़ाया जाता है। तो कई सारे उपाय इसका होता है, फावड़ा से भी चढ़ा सकते हैं आप, चाहे तो ट्रैक्टर से भी चढ़ा सकते हैं आप, चाहे तो हल से भी चढ़ा सकते हैं। सब चीज़ का अलग अलग सिस्टम है। तो मैं स्टेप टू स्टेप मैं बोला था कि आपको मैं बताऊंगा। तो देखिए कि फावड़ा से जब मिट्टी हम लोग चढ़ाते हैं तो फावड़ा से जब मिट्टी नीचे से उठाते हैं तो एक बार हम लेफ्ट में रखते हैं या दूसरी बार राइट में रखते हैं, फिर लेफ्ट में रखते हैं, फिर राइट में रखते हैं। ऐसे जिग जैग करते हुए हमें दूसरी साइड निकल जाना होता है और ऐसे करके पूरा जो एक मेड होता है वो तैयार होता है। फिर दूसरी बार जो हम आगे आकर के फिर वहाँ से जो हम उठा करते हैं, उठाते हैं मिट्टी को, उसको फिर झाड़ पे रख देते हैं इस प्रकार से। ये देख रहे हैं कि इस प्रकार से रख करके फिर दूसरी साइड, फिर इस साइड, फिर दूसरी साइड, फिर इस साइड, फिर दूसरी साइड, ऐसी लेफ्ट राइट में जो पौध होता है उसको जड़ में डालते हुए चले जाते हैं। तो इसी प्रकार से आप अपने खेत में जो गोभी लगाए होते हैं उसके ऊपर आप मिट्टी चढ़ा सकते हैं। और मिट्टी जब चढ़ाए हो चढ़ाने जा रहे होते हैं तो उससे दो चार दिन पहले निराई गुड़ाई इसका अच्छे से कर लेना चाहिए, क्योंकि जो खरपतवार होता है बिल्कुल हट जाता है। तब चढ़ाते तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। उसके बाद आप फवरा से दो, दोनों साइड से मिट्टी चढ़ाते फिर हाथ से इस प्रकार से लेकर के इसको दाब देना चाहिए। आप इसमें जितना फिनिशिंग दे सकते हैं, जितना मिट्टी उठा करके ऊपर जितना अच्छा से आप दाब देंगे, जितना अच्छा से इसको सेफ देते हैं ऊपर के तरफ, उतना बेटर होता है। और ये मिट्टी जो होता है जहाँ तक उसका जो आखिरी पत्ता निकला होता है वहाँ तक इसको मिट्टी को चढ़ाना चाहिए। उससे एक सेंटीमीटर नीचे तक रखना चाहिए और बाकी तक चढ़ा देना चाहिए। तो इस प्रकार से अगर आप चढ़ा देते हैं मिट्टी को, देख रहे हैं एक दो सेंटीमीटर छोड़ करके जो इसका मुंह होता है जहाँ से आखिरी पत्ता निकला होता है उससे दो सेंटीमीटर नीचे रख करके वहाँ तक इसको पूरा कवर कर दे, ढक दे। तो इस प्रकार से मिट्टी चढ़ाया जाता है, देख रहे हैं। फिर इसके बाद जो मिट्टी चढ़ाए हुए हो जाता है, अगर सारे पे मिट्टी अगर चढ़ा देते हैं तो उसको कल हो करके एक दिन सूखने दे। कल हो करके या एक दिन या दो दिन बाद जो होता है उसमें पानी देना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो आप चाहे तो फ्लैट सिस्टम से भी दे सकते हैं या आप चाहे तो फुहारा सिस्टम से भी देंगे तो अच्छा होता है। तो यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप फ्लैट सिस्टम से देना चाहते हैं या फुहारे सिस्टम से देना चाहते हैं। अगर पहली बार पानी दे रहे हैं, मिट्टी चढ़ाने के बाद पहली बार अगर आप पानी दे रहे हैं तो फुहारा सिस्टम से देते हैं तो ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि उस समय ऊपर से अगर पानी बढ़ देते हैं फुहारा सिस्टम से तो इसका जो मेट होता है, जो क्यारिया बना होता है जिस पर आप मिट्टी चढ़ाए होते हैं, वो ज़्यादा शेप में अच्छा होता है। तो इस प्रकार से अगर आप पानी दे रहे हैं, देख रहे हैं, तो ऐसे वो जो है ऊपर से पानी पड़ने के बाद वो दब जाता है और उसका शेप जो होता है वो बहुत ही अच्छा से लेता है और देखने में भी बेटर लगता है। तो इस प्रकार से आप पानी दे सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके पास ये सुविधा उपलब्ध नहीं है तो आप फ्लैट सिस्टम से भी दे सकते हैं। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि किस प्रकार से दे रहे हैं पानी। इस प्रकार से पानी दे करके हम लोग इसको पूरे में जैसे कि पानी दे देते हैं, फिर इसको हम छोड़ देंगे। जब छोड़ देंगे इसको तो ये जो पानी है सूखने के बाद में ये एक दिन के बाद जो है ये धीरे धीरे ज़्यादा जो पहले मिट्टी चढ़ाने से पहले जितना विकास करता था उससे दो गुनी ज़्यादा विकास ये मिट्टी चढ़ाने के बाद जब एक बार पानी देते हैं उसके बाद करने लगता है। तो मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि एक दिन बाद जो होता है वो कितना विकास किया होता है और किस प्रकार से करता है वो मैं दिखाऊंगा। तो देखिए पूरे पानी में जिस प्रकार से मैं दे रहा हूँ उस प्रकार से पूरे में पानी में लगा दिया हूँ। देख सकते हैं कि लगाने के बाद कुछ इस प्रकार से पूरे आपका जो गोभी है वो हो चुका है। और इसी गोभी को मैं एक दिन बाद का जो वीडियो है मैं वो दिखाऊंगा कि जब पानी देने के बाद एक दिन के बाद जब 24 घंटे बाद का जो वीडियो है फिर वो मैं दिखाता हूं कि देखेंगे, दिखाऊंगा कि किस प्रकार से ये विकास किया हुआ है। और मिट्टी चढ़ाने से पहले का जो गोभी था वो कैसा था, जो और जो मिट्टी चढ़ाने के बाद जो अभी देख रहे हैं ये किस प्रकार से है। और जो मैं दिखाऊंगा 24 घंटे बाद का पानी देने के और मिट्टी चढ़ाने के 24 घंटे बाद का जो मैं दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं ये गोभी ये 24 घंटे बाद का है। तो देख सकते हैं एक दिन बाद जो है गोभी में कितने अंतर आ चुका है, कितना अच्छा लग रहा है। इसका जो पत्ता है वो कितना खिला खिला है और कितना ज़्यादा देख रहे हैं कि पहले से देखने में अच्छा लग रहा है। और ऐसी करके अगर इसको आप कल देखते हैं तो इससे भी ज़्यादा बेटर होगा। फिर ऐसे करके एक एक दिन बाद जो है, जो ये मिट्टी चढ़ाने से पहले जो विकास करता था ये पौध वो, और जो मिट्टी चढ़ाने के बाद विकास करता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा अंतर हो जाता है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से इसका जो मिट्टी चढ़ा देते हैं तो बढ़वार होते रहता है। तो इस प्रकार से मिट्टी आप चढ़ाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।